दोस्तों, आज मैं आप लोगों को ब्रेज़ा के बारे में बताऊंगा कि इसका Interior Look जो है वो कैसा है। और मारुति की आप लोगों को पता है ये कार है, तो इसका जो बूट स्पेस है वो कितना है, इंटीरियर जो है वो कैसा है, आप लोगों को सूट करेगा या नहीं करेगा, कितना स्पेस है उसमें, उसकी सीट्स कैसी हैं, म्यूज़िक सिस्टम कैसा है, लाइट्स वगैरह कहाँ पर दी हुई है, वो सभी बातें जो है आज मैं इस वीडियो में कवर करूँगा। तो आ, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोग ख़रीदने से पहले ये ज़रूर देखें, क्योंकि कंफर्टेबल कार भी होना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि आप लोगों को क्या चाहिए कार के अंदर, तो वो सभी बातें मैं जो है वो कवर करने वाला हूँ। ये देखिए, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग सीट का रिव्यू करते हैं कि इसकी जो सीट है वो कैसी है। जो सीट की हम लोग बात करें तो मुझे लेदर सा कुछ लगता है। कवर जो है इतना अच्छा नहीं लगा जितना होना चाहिए गाड़ियों का कि आप लोगों को कंफर्टेबल फील हो। अगर आप लोग एसी की कार लेते हैं तो आप लोगों की जब पीठ आप लोग लगाते हैं सीट से, तो हो सकता है कि सीट जो है वो कंफर्टेबल फील ना करवाए आप लोगों से। तो ये एक मिस पॉइंट है शायद सीट का, क्योंकि जो सीट का अगर आप लोग कवर हाथ में लेके देखेंगे तो आप लोगों को हंड्रेड एंड वन परसेंट ये लगेगा कि आप लोगों को कंफर्टेबल फील नहीं होगा इन सीट्स के साथ। तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा कमी लगी है ब्रेज़ा के अंदर। रेंज जो है वो दस लाख के नीचे नीचे ही आ जाती है। आप लोगों को पता है आठ लाख की गाड़ी है, आठ से दस लाख के बीच में ये गाड़ी आ जाती है। तो जो सीट का कम्बिनेशन है वो थोड़ा सा सुधारना होगा जहाँ तक मैं सोचता हूँ। तो तो ये देखिए जो स्पेस है वो काफ़ी है, नो डाउट कि पीछे वाले जो बैठ सकते हैं, आगे वाले पूरा जो है ये सीट आगे वाली पूरी कवर्ड है, लेकिन ये थोड़ा सा गैप है। अगर हम लोग इसकी बात करें कोई सिडान क्लास के साथ, तो उसकी सीट से ज़्यादा स्पेस जो है वो इसमें है, लेकिन सीट का जो है वो थोड़ा सा है कि सीट का जो कवर है वो मच कंफर्टेबल नहीं है आप लोगों के लिए। गद्देदार सीट होने का मतलब ये नहीं होता कि एक्चुअली में आप लोगों को आराम महसूस होगा या नहीं होगा। अब बात करते हैं हम लोग लाइट्स की, तो इसमें एक ऊपर की ओर लाइट दी हुई है, देखिए साफ साफ आप लोगों को नज़र आ रही होगी, एक सिर्फ एक ऊपर की ओर लाइट दी हुई है। आ, तो लाइट्स का सिस्टम पीछे भी हो सकता है कि आप लोगों को आ, देखने में आसानी हो, तो दो लाइट्स यहाँ पर लग सकती हैं अगर मारुति चाहती है तो, कि इसमें और ज़्यादा इंटीरियर जो है आप लोगों को देखने को मिले तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। आ, लीवर की बात करें हम लोग कि लीवर है, लीवर में थोड़ा सा सुधार है, थोड़ा सा मुझे लगता है, क्योंकि स्विफ्ट डिज़ायर के लीवर से ज़्यादा बेहतर है। और आ, अगर हम कंपेयर करते हैं मारुति की कार के अंदर, तो मुझे अच्छा लगा कि इसका लीवर जो है वो अच्छा है एज़ कंपेयर टू डिज़ायर। और हम स्टीयरिंग की बात करें तो स्टीयरिंग भी ठीक है, एज़ not bad, लेकिन अच्छा है स्टीयरिंग की अगर हम लोग बात करें तो। टूल स्पेस है इसमें और दो स्पीकर लगे हुए हैं, दो एयर बैग इसमें जो है वो इनबिल्ट हैं। ये देखिए <clears throat> इसका जो म्यूज़िक सिस्टम है वो मारुति पता नहीं क्यों नहीं कवर करती, <clears throat> थोड़ा कवर करना चाहिए म्यूज़िक सिस्टम के लिए। और सीट का जो है, जो यहाँ पर है वो इतना मुझे सीट के लिए थोड़ा सा डाउट है, मुझे अच्छा नहीं लगा सीट का कवर जो है। तो ऐसा Interior Look जो है आप लोगों को देखने को मिलता है। और ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट भी नहीं है स्टीयरिंग के अंदर कि आप लोगों को स्टीयरिंग का एडजस्टमेंट आप लोगों को मिले, तो इसमें नहीं आप लोगों को देखने को मिलेगा। गियरिंग सिस्टम की बात करते हैं तो हम लोग पांच गियर जो हैं आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, और रिवर्स के साथ अगर हम लोग देखते हैं तो छः गियर इसमें है। बल्कि <clears throat> आजकल तो साथ साथ सेवन गियर्स की जो गाड़ियां हैं वो देखने को मिल रही हैं, लेकिन ठीक है आठ से दस लाख के बीच में इतना ही आप लोगों को मिल सकता है कार के अंदर। और जो फ़ैन है क्वालिटीज़ के हैं, इतना जो है कूलिंग सिस्टम है वो मच अच्छा है, लेकिन जो म्यूज़िक सिस्टम की बात करें तो मुझे कम ही लगता है। इवन यहाँ तक यहाँ इसमें ब्लूटूथ भी कनेक्टेड है, आप लोग फ़ोन भी रिसीव कर सकते हैं, फ़ोन कट कर सकते हैं, ये फ़ोन के सिग्नल्स जो हैं वो उसमें दिए हुए हैं। लेकिन इसमें स्क्रीन जो है आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी, जो नॉर्मल ऑडियो स्क्रीन है वो आप लोगों को देखने को इसमें मिलेगी। एसी के वही सिस्टम जो है आप लोगों को देखने को मिलेंगे, बटन्स के साथ ही है, कोई टच सिस्टम जो है वो इसमें नहीं मिला है, के साथ ऐड नहीं किया गया है। और जैसा मैंने कहा कि इसमें दो एयर बैग हैं, तो एक तो है ड्राइवर साइड और एक है ड्राइवर के <clears throat> बगल वाली साइड, तो दो एयर बैग्स जो हैं वो इसमें लगाए गए हैं। और ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट भी है बटन्स के ज़रिए मिरर्स का, तो वो भी ठीक है। स्पीकर की बात करें तो दोनों साइड है। टूल बॉक्स की बात करें तो ये टूल बॉक्स है, ये देखिए यहाँ पर ये टूल बॉक्स है। तो अगर हम लोग बात करें गाड़ी की कि आप लोगों को इंटीरियर अच्छा लगा है या नहीं लगा वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन इतना ज़्यादा जो है मुझे अच्छा नहीं लगा इंटीरियर का कि अंदर बैठने के बाद में कुछ फील हो कि गाड़ी है, ऐसा मुझे कुछ फील नहीं हुआ गाड़ी के अंदर। क्योंकि इससे अच्छा तो डिज़ायर के अंदर मुझे फील होता है कि ठीक है, सिडान क्लास टाइप का जो फील होता है कि अच्छी कार है, ये एसयूवी टाइप गाड़ियाँ में से एक है। तो अगर आप लोग स्टीयरिंग को देखेंगे तो अगर आप लोग हाईवेज़ पे हैं तो ठीक है लगेगा, इतना लाइट वेट नहीं लगेगा। और आजकल तो विदाउट चाबियाँ जो हैं, कीज़ जो हैं वो काम होती हैं, तो इसमें कीज़ लगती है, जैसे कि मारुति हमेशा ही कीज़ को ट्राई कर चुका है। तो देखिए जैसे कि मैंने कहा मिरर को ऑटोमेटिक बटन से एडजस्ट किया जा सकता है, लेफ्ट एंड राइट मिरर्स को आप लोग ऑटोमेटिक एडजस्ट कर सकते हैं, लाइटिंग को आप लोग ऑटोमेटिक यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये ब्रेज़ा है और ब्रेज़ा का लुक जो है वो मैं यही कहूँगा कि ठीक है, इतना बैड नहीं है, लेकिन जो आठ से दस लाख की गाड़ियाँ हैं तो उसमें आप लोग जो हैं थोड़ा अगर आप लोग इंटीरियर देखना चाहते हैं कि इंटीरियर में बैठने के बाद आप लोगों को अच्छा फील हो तो आप लोगों को फील अच्छा करवा सकती है ब्रेज़ा कार।
मारुति भी इस बात पर अगर आप लोग गौर करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि मुझे लगता है, ये मेरा ओपिनियन है कि इंटीरियर थोड़ा अच्छा होना चाहिए, सीट्स में थोड़ा बदलाव आना चाहिए, बैठने के बैठने के बाद में फ़ील होना चाहिए, रिमोट है और एयरबैग सिस्टम है। तो दोस्तों कैसा लगा ये रिव्यू ज़रूर बताइएगा। अगला नेक्स्ट मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ। धन्यवाद।